Audio Jungle.
और तनाव का कारण है। लेकिन एक माँ और पत्नी होने के नाते मैं इन इच्छाओं से मुक्त नहीं हो पा रही। मुझे इस विषय में आपकी अनमोल सलाह चाहिए। धन्यवाद।
अब ऐसा नहीं है कि एक पत्नी होने के कारण और फिर एक माँ होने के कारण आपके भीतर इच्छाएँ आई हैं। अगर आप किसी की पत्नी न होती, तब शायद आप, जब आप किसी की पत्नी नहीं थी, तब आप किसी की पत्नी बनने की इच्छा कर रही थी। अब किसी की पत्नी बनने के बाद आपने संतान पाने की इच्छा की और एक माँ बन गई। अब आपके पास संतान है और अब आप कह रही हैं, इन दोनों की वजह से मेरे मन में इच्छा जागती है। यह सच नहीं है। अगर आप किसी की कुछ भी ना हो, तब भी आपके मन में इच्छाओं की आग जलेगी। कैसा है? हाँ या ना? अगर आप इस दुनिया में किसी की कुछ नहीं है, तब भी आपकी इच्छाओं की आग जलेगी, है ना? तो ये मत सोचिए कि आपके भीतर इच्छाएँ आपके बच्चे, आपके पति या आपके परिवार वगैरह की वजह से हैं। आप वैसे भी इच्छा करेंगे क्योंकि ये आपकी प्रकृति है। अभी सवाल पूछते समय आपने कहा कि इच्छा ही सभी दुखों का कारण है। इच्छा सभी दुखों का कारण नहीं है। अधूरी इच्छा सभी दुखों का कारण है।
Misery.
है ना? है कि नहीं? इच्छा पूरी होने से आपको खुशी मिलती है। अधूरी इच्छा आपके दुखों का कारण है।
Misery.
अब इस इच्छा का क्या करें? क्या हम इच्छा को मार दें? मुझे पता है लोग आपको इस तरह की बातें सिखाते रहे हैं। आपको अपनी सारी इच्छाओं को मारना होगा। इच्छाओं को मारे बिना आपके दुख नहीं जाएँगे। ऐसी शिक्षाएँ आप तक पहुँची हैं, है ना? अब अगर आप अपनी सारी इच्छाओं को मारना चाहते हैं तो आपके पास बस अपनी इच्छाओं को मारने की एक बहुत बड़ी इच्छा होगी और ये इच्छा हमेशा अधूरी ही रहेगी। मुझे कोई भी इच्छा नहीं चाहिए। क्या यह भी एक इच्छा है? ये एक इच्छा है या नहीं? है।
तो अगर आप इसके साथ चलने की कोशिश करते हैं तो यह काम नहीं करने वाला, क्योंकि इच्छा किसी खास चीज की इच्छा नहीं करती। जिस ऊर्जा को आप इच्छा कहते हैं वो उस ऊर्जा से अलग नहीं है जिसे आप जीवन कहते हैं। अगर आप पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना चाहते हैं तो आपके पास इच्छा होनी चाहिए, है ना? आज आपको यहाँ किसने पहुंचाया? किसी बस, कार या वाहन ने आपको नहीं पहुंचाया। आपकी इच्छा ही आज आपको यहाँ लेकर आई है, है ना? आपको घर कौन ले जाएगा? आपकी इच्छा ही आपको घर ले जाएगी। आपको खाना कौन खिलवाएगा? आपकी इच्छा ही आपको खाना खिलवाएगी। तो आप जिसे इच्छा कहते हैं वो उससे अलग नहीं है जिसे आप अपना जीवन कहते हैं। जीवन ही इच्छा है। आपके जीवन का आधार ही इच्छा है, है ना? तो अगर मैं आपसे कहूँ कि इच्छा को मार दो तो फांसी पर लटकना ही एकमात्र तरीका है। इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। मैं मरना चाहता हूँ, यह भी एक इच्छा है, है ना? हाँ या ना? तो खुद को इन चीजों से धोखा ना दें।
These things. Desire is the very essence of your life. But at the same
इच्छा आपके जीवन का मूल सत्व है, लेकिन साथ ही आपको यह भी पता है कि इच्छा कभी भी खत्म नहीं होती। एक इच्छा के पूरे होते ही दूसरी तैयार हो जाती है, उसे पूरा करते ही अगली तैयार हो जाती है। यह आपको हर समय चालू रखती है। और जाहिर है कि कुछ इच्छाएँ अधूरी रहेंगी और वो अधूरी इच्छाएँ आपको बहुत दुख देती हैं। अगर आप इच्छा को देखें, दरअसल हमने जब बात शुरू की तब हम इसी को देख रहे थे, बस हमने इच्छा शब्द का प्रयोग नहीं किया। आपके भीतर कुछ ऐसा है जो आपकी मौजूदा स्थिति से थोड़ा अधिक विस्तार चाहता है, है ना? यही इच्छा है। तो आपकी इच्छा का अंतिम उद्देश्य है असीम होना, अनंत प्रकृति को पाना। पर चूँकि आप जागरूक नहीं हैं, आप उस इच्छा को एक अचेतन अभिव्यक्ति दे रहे हैं जो असीम होना चाहती है। तो आपको अपनी इच्छा को नष्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप नहीं कर सकते। क्या कोई अपनी इच्छा को नष्ट कर सकता है? क्या यह संभव है? ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि यह जीवन है। बात बस इतनी है कि आपको अपनी इच्छा को एक सचेतन प्रक्रिया बनाना होगा। इस समय यह अचेतन तौर पर काम कर रही है, क्योंकि इस समय ये इच्छा आपके बारे में भी नहीं है। जरा गौर कीजिए। अभी आप त्रिवेंद्रम या तिरुवनंतपुरम में रह रहे हैं। आपके पड़ोसी के पास एक बड़ी सी कार है। आपकी इच्छा क्या है? आपको वैसी दो कारें चाहिए।
अब आप इन कारों के बारे में नहीं जानते। आप किसी छोटे से गाँव में रहते हैं और आपके पड़ोसी के पास एक बड़ी सी भैंस है। आपकी इच्छा क्या है? आपको वैसी दो भैंसें चाहिए। तो आप जिन सामाजिक परिस्थितियों में रहते हैं, आपकी इच्छा बस उसी की एक प्रतिक्रिया है, है ना? ऐसा इसीलिए है क्योंकि विस्तार की ये इच्छा अचेतन रूप से प्रकट हो रही है। अगर आप अपनी इच्छा करने की प्रक्रिया को एक जागरूक प्रक्रिया बना लें, तब इच्छा कोई समस्या नहीं रहेगी। इच्छा एक शानदार वाहन है जो आपको अलग-अलग जगहों तक ले जाएगा। अगर आप परम तक पहुँचना चाहते हैं, तब भी आपको इच्छा की जरूरत होगी, है ना? वैसे भी आपकी इच्छा असीम को पाना चाहती है, सीमाओं से परे जाना चाहती है, ये परम प्रकृति को पाना चाहती है। आपको बस इसके प्रति जागरूक रहना है। अगर आप अपनी इच्छा की प्रक्रिया में जागरूकता ले आएँ, तो ये एक शानदार साधन होगी। अगर ये अचेतन रूप से प्रकट हो रही है, तो यह आपको पागलों की तरह दौड़ाती है। यह आपको हर वक्त बिना रुके दौड़ाती रहती है। तो एक पत्नी और एक माँ होने के नाते यह बहुत ही जरूरी है। अब जब आप एक माँ हैं, यह कोई छोटी जिम्मेदारी नहीं है। आप एक और इंसान को इस धरती पर लाई हैं। अब आप किस तरह का इंसान तैयार करती हैं, यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, है ना? यह सिर्फ बच्चे पैदा करने के बारे में नहीं है।
Reproduction.
आप कैसी अगली पीढ़ी तैयार करती हैं, यह आपके हाथों में एक माँ होने के नाते, है ना? हाँ? अगली पीढ़ी में किस तरह के लोग धरती पर रहेंगे, ये आज की माताएँ तय करती हैं, है ना? जब आपके ऊपर इतनी बड़ी जिम्मेदारी हो, तो आप अचेतन होकर नहीं जी सकती। आपको चेतन बनना ही होगा, खास तौर पर महिलाओं को चेतन बनना ही होगा। यह बहुत बहुत जरूरी है। अगर किसी के जीवन के हर दिन में, अगर हमारे जीवन के हर घंटे और हर पल में अगर कदम आगे बढ़ने हैं, अगर इससे विकास की प्रक्रिया होना है, ठहराव की नहीं, तो यह महत्वपूर्ण है कि हम लगातार
Communion with that.
परम सत्य के संपर्क में रहें।
हम जो हैं उसके सीमित पहलुओं से खुद की पहचान जोड़ लेने से हम कई चीजों से पहचान बना लेते हैं। अगर आप परिवारों में मैंने देखा है कि अक्सर अलग-अलग लोगों की खाने की प्लेटें अलग होती हैं। अगर आप प्लेट बदल कर उनको देते हैं तो एक बड़ा विवाद खड़ा हो जाएगा। प्लेट का कोई स्वाद नहीं होता और न ही आप उसे खा सकते हैं।
Not
न तो इसका स्वाद अच्छा होता है और न ही आपको पोषण देती है। लेकिन ये मेरी प्लेट है, मैं तुम्हारी प्लेट में नहीं खाऊँगा। एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तो जिस भी चीज को आप छूते हैं, जिस पर आप बैठते हैं, जिस भी चीज को आप देखते हैं, उसके साथ आप पहचान बना लेते हैं। इसका मतलब यह है कि मान लीजिए आपको गाड़ी चलानी नहीं आती। बहुत से लोग हैं जो ये कर रहे हैं, खासकर मैं टू व्हीलर ड्राइवरों को देखता हूँ। आप देखेंगे कि उनकी ब्रेक लाइट हमेशा जलती रहती है क्योंकि उन्होंने ब्रेक को आधा दबा रखा है और उनका एक पैर नीचे है।
this,
ये इंसान एक बड़ी समस्या की ओर बढ़ रहा है। अगर आप बाइक चलाना चाहते हैं तो आपके दोनों पैर ऊपर होने चाहिए और जब तक जरूरी ना हो पैर ब्रेक पर नहीं होना चाहिए। क्या आपने देखा है कुछ लोगों की ब्रेक लाइट लगातार जलती रहती है? उन्होंने ब्रेक दबा रखा है क्योंकि उन्हें लगता है ये सुरक्षित है। ब्रेक को दबाए रखना। जैसे जैसे आप इस चीज से और उस चीज से और उस चीज से पहचान जोड़ लेते हैं, आप अपना लंगर फेंक रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि आपका जहाज कहीं पहुंचेगा, ये सिर्फ डूबेगा। एक ही जगह है जहाँ वो जा सकता है। ऐसे नहीं, वो सिर्फ ऐसे जा सकता है, ऐसे। तो सत्संगत्वे निसंगत्वम का मतलब है ये चार लाइनें आपको ये बताने की कोशिश कर रही हैं कि अगर आप सत्य के संपर्क में हैं तो आपके रिश्ते बस रिश्ते होंगे, आसक्ति नहीं।
you will know involvement in life, but you will not know entanglement in your life.
आप जीवन में शरीक होना जानेंगे, लेकिन आप जीवन में उलझना नहीं जानेंगे। इसलिए नहीं कि ये सही या गलत है। अगर आप ब्रेक लगाए हुए कहीं जाने की कोशिश करते हैं तो आप खुद को जला डालेंगे।
और फिर आप सोचेंगे कि जीवन दुखदाई है। हाँ, अगर आप पूरा ब्रेक दबाकर ड्राइव करने की कोशिश करते हैं तो ड्राइविंग एक दुखदाई प्रक्रिया है, इसमें कोई शक नहीं है। तो अगर किसी को लगातार आगे बढ़ना है, अगर उसे अपने जीवन को उड़ने देना है, घसीटना नहीं है, अगर किसी को विकास करना है, अगर आपके विकास की प्रक्रिया लगातार चल रही है, अगर आपका विकास का नजरिया सिर्फ उस हद तक है जो चार्ल्स डार्विन ने बताया था कि आपकी रीढ़ थोड़ी छोटी हो गई है, यह लंबी हुआ करती थी और बाहर लटकती थी, अब यह थोड़ी छोटी हो गई है, आप ज्यादा आराम से बैठ सकते हैं, आपको इसे लपेटना नहीं पड़ता। अगर विकास के बारे में नजरिया बस इतना ही है तो जीने का ये एक तरीका है, बंदर से थोड़ा बेहतर, लेकिन बंदर से अधिक कष्टदायक, बंदर से अधिक विनाशकारी। अगर विकास का मतलब ये है तो ठीक है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि विकास लगातार होते रहे, हर दिन, हर घंटे, हर पल अगर आप विकास करना चाहते हैं तो ब्रेक को हटाना होगा, तभी यह आगे बढ़ेगा। अगर आप कार या कुछ और चला रहे हैं, आपको हर समय एक्सेलरेटर दबाकर रखने की जरूरत नहीं है। अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए दबाते हैं और छोड़ देते हैं तो जिस तरह के इलाके से आप गुजर रहे हैं उसके मुताबिक ये चलती रहेगी। जब तक आप ब्रेक नहीं लगाते हैं ये चलती रहेगी। जीवन भी इसी तरह है, आध्यात्मिक प्रक्रिया भी इसी तरह है, साधना भी इसी तरह है। आप थोड़ा सा दबाकर छोड़ दीजिए, ये चलती रहेगी अगर आप हर वक्त ब्रेक न लगाते रहें। आप जो भी चीज देखते हैं उससे आपको लगाव हो जाता है। आप जो भी चीज देखते हैं आप उससे पहचान जोड़ लेते हैं। अगर आप अपनी पहचान किसी भी ऐसी चीज के साथ जोड़ लेते हैं जो आप नहीं हैं, तो जाहिर है कि आप असत्य से सत्य की ओर नहीं बढ़ रहे, आप सत्य से असत्य की ओर बढ़ रहे हैं, वास्तविकता से भ्रम की प्रक्रिया की ओर। इसमें इंसान विकसित नहीं होगा, वो बस उलझ जाएगा, क्योंकि इसमें आप अपने अस्तित्व की प्रकृति को नहीं जानेंगे। इसमें आप कोई ऐसी चीज स्पर्श नहीं करेंगे जो असली है। मनोवैज्ञानिक नाटक इस कदर बढ़ जाएगा, यह आपके दिमाग में इतनी धूल उड़ाएगा कि जो आपके सामने है, उसे आप नहीं देख पाएँगे। अगर यहाँ धूल की आंधी आती है, अगर उन्होंने यहाँ घास उगा दी है और यह संभव नहीं है, लेकिन मान लीजिए धूल की आंधी आती है, आप यहाँ बैठे हैं, ध्यानलिंग यहाँ है, लेकिन आप देख नहीं सकते क्योंकि बीच में एक पर्दा है। ऐसा ही हो रहा है क्योंकि आप लगातार गंदगी उड़ा रहे हैं, क्योंकि आप अपनी पहचान ऐसी चीजों से जोड़ रहे हैं जो आप नहीं हैं। जिस पल आप अपनी पहचान ऐसी चीजों से जोड़ लेते हैं जो आप नहीं हैं, आप असत्य से सत्य की ओर नहीं बल्कि सत्य से असत्य की ओर जा रहे हैं। तो मेरे रिश्ते की जो प्रकृति है वो परेशानी नहीं है। समस्या ये है कि आप उसके साथ अपनी पहचान जोड़ रहे हैं। आप खुद के अलावा दूसरे पदार्थों का इस्तेमाल कर रहे हैं मैं की भावना को पैदा करने के लिए। ब्रह्मांड में ऐसा कुछ नहीं है जो मैं की जगह ले सके, क्योंकि किसी भी चीज को आप सिर्फ एक और एकमात्र तरीके से ही अनुभव कर सकते हैं, वो है खुद के जरिए। दूसरा कोई रास्ता नहीं है। आपका अस्तित्व ही सेल्फ इश है। आपको शब्दों को अलग करना होगा। आपका अस्तित्व ही सेल्फिश है, क्योंकि हर चीज जो होती है वो सिर्फ स्वयं के जरिए होती है, कोई दूसरा तरीका नहीं है। तो अगर आप इसे बस ऐसे का ऐसा ही रखते हैं तो यह आपको पूरा ब्रह्मांड दिखाने के काबिल है। अगर आप इसे गंदा कर देंगे तो यह आपको वो भी नहीं दिखाता जो आपके ठीक सामने है। तो अगर आप निर्मोह या किसी भी चीज के साथ पहचान न होने की अवस्था में हैं सिवाय उसके जो ये है, तो आप स्वाभाविक रूप से एक स्थिर और अटल अवस्था में आ जाएँगे। एक बार जब आप अपने मकसद में अटल होते हैं, आपको मुक्ति से वंचित नहीं रखा जा सकता। इससे आपको वंचित रखना संभव नहीं होगा। ये जीवन अपनी स्वाभाविक मंजिल तक इसीलिए नहीं पहुँचता क्योंकि हर मिनट आप अपनी दिशा बदल रहे हैं। हर मिनट आपके जीवन का फोकस बदलता रहता है। हर मिनट जिस पर भी आप नजर डालते हैं, ये उसके साथ पहचान बना लेता है। तो कुछ समय बाद इसको पता नहीं होता कि कहाँ जाना है।
इसे बिल्कुल भी पता नहीं होगा कि कहाँ जाना है। ये बस एक उलझन भरा झमेला होगा। अचानक जीवन अनावश्यक रूप से पेचीदा लगता है।
The complication is only in your psychological process. Life is pretty simple.
पेचीदापन सिर्फ आपकी मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया में है। जीवन काफी आसान है। पैदा होना आपके हाथ में नहीं है। आप बस पैदा हो गए और एक दिन आपको बस मर जाना है। वाकई। क्या कोई दूसरा आपके लिए कोई और चीज अनिवार्य बना रहा है? क्या कुछ और जरूरी है? जन्म जरूरी है, मृत्यु जरूरी है। इनके बीच आप जो चाहे वो करें।
You want.
आसान है, है ना? नहीं नहीं नहीं, लेकिन लेकिन लेकिन
But that
ये सब आपने बनाया है। सिर्फ दो चीजें प्रकृति ने आपके लिए तय की हैं। आप पैदा हुए, आपको मरना है। क्या आप खुश नहीं हैं कि आप एक्सपायरी डेट के साथ आए हैं? हम्म? क्या आप खुश नहीं हैं? हम्म? मैं खुश हूं।
if
अगर कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती, क्या हम आपसे एक पल के लिए भी ध्यान करवा पाते? मान लीजिए कि आप अमर होते।
<laughs>
हे भगवान, क्या मैं आपसे कुछ कह सकता था?
only because
चूंकि एक एक्सपायरी डेट है और समय खिसक रहा है, चाहे आप जिएं या न जिएं, आप चाहे कुछ करें या न करें, ये बस खिसकता रहता है,
going,
क्योंकि ये आपके लिए इंतजार नहीं करता। अगर आप इसे रोक पाते तो आप ध्यान नहीं करते। जरा देखिए, आप कुछ नहीं करते, चूंकि आप इसे रोक नहीं सकते, ये बस गुजर रहा है। हर पल मौत करीब आ रही है। आपको लगता है कि आपकी शादी होने वाली है, रास्ते में हो सकता है कि वो भी हो जाए, लेकिन आप मरेंगे, ये बात पक्की है।
yes.
हाँ?
So they don't
तो एक ही मजबूरी है कि आपको मरना है। उससे पहले जो भी आप करते हैं वो आपका है। अगर आप बस इतना समझ लेते हैं, जब आप पैदा हुए तो कोई मजबूरी नहीं थी, आप किसी भी तरीके से हो सकते थे। मजबूरी सिर्फ पेट की थी। एक बार पेट भर गया, फिर दूसरी मजबूरी सिर्फ यह है कि आपको एक दिन मरना है। बाकी सब आसान है। आप चाहें तो इसे पेचीदा बना सकते हैं, लेकिन असल में यह बहुत आसान है। आप जो चाहें वो कर सकते हैं।
इतनी आसान प्रक्रिया, लेकिन आपका दिमाग इसे बहुत पेचीदा बना देता है, पागलपन की हद तक। ये इसे इतना पेचीदा बना देता है कि सुबह उठना ही एक बहुत जटिल प्रक्रिया है।
Going through,
दिन गुजारना तो बहुत ही जटिल प्रक्रिया है। हर चीज, लगभग हर चीज इतनी जटिल बन गई है। अगर आपको चलाना होता,
conduct,
देखिए, अगर आपको ऑडियो सिस्टम चलाना होता, माफ कीजिए,
I'm sorry, if you had
अगर आपको अपनी सांस चलानी हो, अगर आपको अपने दिल की धड़कन चलानी हो, अगर आपको अपने खून का सर्कुलेशन चलाना हो, अगर आपको कोशिकाओं को चलाना हो, अगर आपको अपने सिस्टम की केमिस्ट्री को चलाना हो, ओह, क्या आप कल्पना कर सकते हैं? बस दस मिनट के लिए अपनी सांसों को चलाइए, देखते हैं। ये हर जगह चली जाती है। अगर पूरी जीवन प्रक्रिया आपके हाथों में होती तो मुझे नहीं पता आपका क्या होता। आपको इसे चलाना नहीं पड़ता, ये खुद ब खुद होता है। सांस चल रही है, हर चीज चल रही है। हाँ, चाहे आप इसके प्रति जागरूक हो या नहीं, ये चल रहा है। चाहे आपको इसकी परवाह हो या ना हो, ये चल रहा है। तो बस इतना ही है, जीवन बस चलता रहता है। आपको सिर्फ मरना है और वो भी हो जाता है, ये आपको नहीं करना है।
just.
बस हर चीज को अपने साथ शालीनता से होने दीजिए, बस इतना ही। जीवन को शालीनता से होने देना और जब मौत आती है तो उसे भी शालीनता से होने देना, बस इतना ही।